जय हिंद दोस्तों, इंपैक्ट एकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। बच्चों आज के इस लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ेंगे? आज के इस लेक्चर में बच्चों हम लोग पढ़ेंगे Industries in India, यानी कि भारत में उद्योग। भारत में जो अलग-अलग टाइप के, जो अलग-अलग प्रकार के जो उद्योग हैं, उन सब के बारे में बच्चों हम लोग जानने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए अपना जो टॉपिक है भैया उसे शुरू करते हैं भाई। तो बच्चों हमारा जो टॉपिक है, टॉपिक का नाम क्या है? टॉपिक का नाम है बच्चों भारत में उद्योग। क्या नाम है बोले तो भारत में उद्योग, यानी कि Industries in India, Industries in India, इसके बारे में हम लोग जानेंगे बच्चों। भारत में कौन-कौन से उद्योग हैं, एक एक करके सबके बारे में पढ़ेंगे बच्चों और डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहला जो हम उद्योग पढ़ने वाले हैं बच्चों, सबसे पहला जो उद्योग है उसका नाम है बच्चों लौह इस्पात उद्योग। क्या नाम है बच्चों? लौह इस्पात उद्योग, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों आयरन और इंडस्ट्री, आयरन और इंडस्ट्री, आयरन और उद्योग, है ना, लौह इस्पात उद्योग। इसके बारे में सबसे पहले जानेंगे। सबसे पहली बात बच्चों, भारत के अंदर जितने भी लौह इस्पात उद्योग हैं, आयरन और इंडस्ट्री हैं, ये किस संगठन के अंतर्गत आती हैं, किस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आती हैं, तो वो है बच्चों सेल। सेल का फुल फॉर्म क्या है? Steel authority of India limited, right बच्चों। तो सबसे पहला, सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या बनता है बच्चों? सबसे पहला पॉइंट हमारा क्या बनता है? सबसे पहला पॉइंट यह है बच्चों कि भारत के, भारत के लौह इस्पात उद्योग, लौह इस्पात उद्योग सेल, सेल का मतलब क्या है बच्चों? Steel authority of India limited, steel authority of India limited के तहत आते हैं, के तहत आते हैं, राइट। यानी कि जितने भी जो आयरन और इंडस्ट्रीज हैं वो सारी के सारी सेल के अंतर्गत आती हैं। अब क्वेश्चन ये पूछता है बच्चों कि भैया सेल की स्थापना कब हुई थी? तो बच्चों सेल की स्थापना हुई थी 24 जनवरी उन्नीस सौ सतासी को। सेल की स्थापना कब हुई थी बच्चों? स्थापना कब हुई थी? तो 24 जनवरी 1973 को, 24 जैन 1973, 1973 को जो है सेल की स्थापना हुई थी। क्लियर है बच्चों? अब क्वेश्चन पूछता है कि भैया भारत का पहला लौह इस्पात उद्योग कौन सा था? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहेगा बच्चों भारत का, पहला लौह इस्पात उद्योग, भारत का पहला लौह इस्पात उद्योग, क्या नाम था उसका? तो उसका नाम था बच्चों टिस्को। क्या नाम था? टिस्को। अब सवाल यह है कि सर इस टिस्को का मतलब क्या हुआ? तो बच्चों टिस्को का मतलब है Tata iron and steel company limited. क्या नाम था बच्चों? Tata iron and steel company limited. ठीक है बच्चों, इसकी स्थापना कब हुई थी बच्चों? तो इसकी जो स्थापना हुई थी, इसकी जो स्थापना की गई थी वो की गई थी बच्चों 1907 में। और कहां पर की गई थी बच्चों? तो इसकी स्थापना की गई थी बच्चों साकची में। साकची एक शहर है बच्चों जिसको वर्तमान में क्या बोलते हैं हम लोग बच्चों? साकची को हम लोग वर्तमान में बोलते हैं जमशेदपुर। क्या बोलते हैं बच्चों? जमशेदपुर। और जमशेदपुर का दूसरा नाम क्या है बच्चों? जमशेदपुर का दूसरा नाम है टाटा नगर। बिल्कुल बच्चों, ये वही जमशेदपुर है बच्चों जो कौन सी नदी के किनारे पर है? मैंने बताया था आपको, यह है बच्चों स्वर्ण रेखा नदी के किनारे। कौन सी नदी के किनारे है बच्चों? स्वर्ण रेखा नदी के किनारे पर है। ये मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। ठीक है बच्चों, क्लियर है? तो भारत का जो पहला लौह इस्पात उद्योग था तो वो कहां पर खोला गया बच्चों? साकची में खोला गया 1907 में, जिसका नाम क्या था बच्चों? जिसका नाम था बच्चों टिस्को। टिस्को मतलब Tata iron and steel company limited, right बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है बच्चों वो ये पूछा जाता है कि भाई पंचवर्षीय योजनाओं के तहत स्थापित किए गए लौह इस्पात उद्योग। आप लोगों ने इकोनॉमिक्स के अंदर एक टॉपिक पढ़ा होगा पंचवर्षीय योजना, that is five years plan. भाई कौन सी पंचवर्षीय योजना में कौन सा लौह इस्पात, लौह इस्पात, इस्पात उद्योग जो है वो खोला गया था, राइट। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कहता है बच्चों? पंचवर्षीय, पंचवर्षीय योजनाओं के तहत, पंचवर्षीय योजनाओं के तहत स्थापित लौह इस्पात उद्योग, यानी कि कौन सी पंचवर्षीय योजना में कौन सा लौह इस्पात उद्योग जो है वो खोला गया था। बच्चों आपको दो जानने हैं, एक तो है बच्चों second F Y P, second F Y P, F Y P का मतलब क्या हो गया बच्चों? फाइव इयर्स प्लान। और एक है बच्चों third F Y P, third five year plan. इन दो पंचवर्षीय योजनाओं में बच्चों जो है क्या किए गए थे? लौह इस्पात उद्योग स्थापित किए गए थे। सबसे पहले मैं अगर आपको तीसरी पंचवर्षीय योजना का बताऊं तो तीसरी में जो स्थापित किया गया था बच्चों वो था बोकारो। कौन सा था बच्चों? बोकारो। और बोकारो कहां पर पड़ता है बच्चों? तो बोकारो पड़ता है झारखंड में। बोकारो कहां पर पड़ता है? तो बोकारो पड़ता है बच्चों झारखंड में। दूसरी के अंदर बात करें बच्चों तो तीन स्थापित किए गए थे। कौन कौन से बच्चों? एक तो था बच्चों भिलाई, भिलाई स्टील प्लांट। दूसरा है बच्चों दुर्गापुर, दुर्गापुर स्टील प्लांट। और तीसरा है बच्चों राउरकेला, राउरकेला स्टील प्लांट। भिलाई, भिलाई कहां पर पड़ता है बच्चों? भिलाई पड़ता है छत्तीसगढ़ में।
दुर्गापुर, दुर्गापुर पड़ता है बच्चों पश्चिम बंगाल में। और राउरकेला, राउरकेला पड़ता है बच्चों उड़ीसा में। राउरकेला कहां पर पड़ता है? तो उड़ीसा में। तो बच्चों ये आपको ध्यान रखना, क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा, बोकारो स्टील प्लांट किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित किया गया था सर? तीसरी में। भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला दूसरी में। या फिर डायरेक्ट पूछ लेता है कि भैया ये बताओ राउरकेला स्टील प्लांट किस राज्य में है? तो राउरकेला बच्चों उड़ीसा में है, राइट। दुर्गापुर पूछेगा तो दुर्गापुर कहां पर है बच्चों? तो दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है। फिर पूछेगा बच्चों कि भिलाई कहां पर है? तो भिलाई पड़ता है बच्चों छत्तीसगढ़ में, राइट बच्चों। तो इस तरह से क्वेश्चन यहां पर पूछे जाते हैं, ठीक है बच्चों, क्लियर आ गया। अच्छा क्वेश्चन पूछ ले कि भैया विश्व में इंपॉर्टेंट स्टील सिटी कौन सी है, पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा स्टील का उत्पादन कहां पर होता है, आप ये भी कह सकते हैं। तो ये भी ध्यान करना बच्चों, विश्व का, विश्व का प्रमुख स्टील शहर, स्टील शहर कौन सा है पूरे वर्ल्ड में जो इंपॉर्टेंट है, तो उसका नाम है बच्चों पिट्सबर्ग। क्या नाम है? पिट्सबर्ग। और कहां पर पड़ता है बच्चों? तो ये पड़ता है यूएसए में। पिट्सबर्ग जो कि कहां पर पड़ता है बच्चों? तो ये पड़ता है बच्चों यूएसए में। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गई इतनी बात? तो I hope इतनी सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अच्छा बच्चों, स्टील प्लांट और भी बहुत सारे हैं, जैसे मैंने आपको ये तो बता दिए, भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला, बोकारो, ठीक है। अन्य भी हैं बच्चों, अन्य स्टील प्लांट और भी हैं, और भी स्टील प्लांट है इंडिया के अंदर, ठीक है। उनकी पंचवर्षीय योजना तो नहीं पूछता, लेकिन हाँ ये पूछ लेता कि भैया बताओ ये फलाना स्टील प्लांट किस राज्य में है, ठीक है बच्चों। जैसे जमशेदपुर आपको पता है, जमशेदपुर झारखंड में है, बोकारो मैंने आपको बता दिया झारखंड में है, राउरकेला उड़ीसा में है, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है। एक और याद करना बच्चों बर्नपुर, एक और याद करना बर्नपुर, ये कहां पर पड़ता है बच्चों? ये पड़ता है बच्चों पश्चिम बंगाल में। बर्नपुर बच्चों कहां पर पड़ता है? तो ये पड़ता है बच्चों पश्चिम बंगाल में। एक तो आपको ये पता होना चाहिए। अच्छा भिलाई मैंने आपको बता दिया। एक है बच्चों आपका विश्वेश्वरैया, कर्नाटक में है बच्चों। एक कौन सा है बच्चों? विश्वेश्वरैया, विश्वेश्वरैया जो कि कहां पर पड़ता है बच्चों? ये पड़ता है कर्नाटक में, कर्नाटक में, राइट। अच्छा एक है बच्चों तीसरे नंबर पे सालेम, एक है बच्चों सालेम, सालेम कहां पर पड़ता है? तो ये पड़ता है बच्चों तमिलनाडु में, सालेम तमिलनाडु में, तमिलनाडु में। और एक है बच्चों विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम में भी है, जो कि कहां पर पड़ता है? आंध्र प्रदेश में। एक है बच्चों विशाखापट्टनम, जो कि कहां पर पड़ता है? आंध्र प्रदेश में पड़ता है, राइट बच्चों। क्लियर है इतना मुद्दा, समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। चलिए अब एक लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों स्टील प्लांट के बारे में, लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों? अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कहता है कि भैया लोहे के प्रमुख अयस्क कौन कौन से हैं, आयरन ओर्स कौन कौन से हैं। आयरन ओर्स यानी कि लोह अयस्क, भाई कहां कहां से जो लोहा, लोहा जो है वो निकलता है बच्चों, ठीक है। तो मेनली बच्चों इसके चार अयस्क हैं और चारों पूछे जाते हैं एग्जाम में, ध्यान से पढ़ना भैया, चार अयस्क हैं। कौन कौन से हैं बच्चों? सबसे पहला है बच्चों मैग्नेटाइट, सबसे पहला है बच्चों मैग्नेटाइट, दूसरा है बच्चों हेमेटाइट, तीसरा है बच्चों लिमोनाइट, और चौथा है बच्चों सिडेराइट। ये चार हो गए बच्चों। हिंदी में लिखूं तो मैग्नेटाइट, इनको मैग्नेटाइट को हिंदी में मैग्नेटाइट ही कहेंगे, हेमेटाइट को हिंदी में हेमेटाइट ही कहेंगे, लिमोनाइट को बच्चों हिंदी में लिमोनाइट ही कहेंगे, और सीडेराइट को बच्चों हिंदी में सीडेराइट ही कहेंगे, राइट। तो ये है बच्चों चार के चार क्या हैं बच्चों, आपके लोह अयस्क हैं, राइट। अब क्वेश्चन पूछेगा कि भैया कौन कितना कितना परसेंट यहां से लोहा निकलता है, तो बच्चों मैग्नेटाइट से निकलता है बहत्तर परसेंट से ज्यादा, मोर देन 72 परसेंट। हेमेटाइट से निकलता है बच्चों 60 से 70 परसेंट, लिमोनाइट से निकलता है बच्चों 40 से 60 परसेंट, और सीडेराइट से निकलता है बच्चों 40 परसेंट से कम। अब यहीं पर क्वेश्चन पूछ लेगा आपसे कि भैया ये बता दो हमें कि भैया लोहे का प्रमुख अयस्क कौन सा है, यानी कि लोहा सबसे ज्यादा कहां से निकलता है, तो जवाब क्या हो जाएगा बच्चों मैग्नेटाइट। या फिर यूं कह देगा कि इनमें से कौन सा अयस्क लोहे का नहीं है, which of the following is not an ore of iron, तो तीन ऑप्शन यहां से होंगे, चौथा ऑप्शन कोई भी डाल देगा पेपर के अंदर। क्लियर है बच्चों, दैट्स इट। ये था बच्चों लोह इस्पात उद्योग के बारे में, यानी कि आयरन और इंडस्ट्रीज के बारे में, राइट बच्चों। नेक्स्ट हम क्या पढ़ेंगे बच्चों, अगला उद्योग और हमारा जो दूसरा जो उद्योग है उसका नाम है बच्चों कपास उद्योग। दूसरा उद्योग कौन सा है बच्चों, कपास उद्योग। कपास उद्योग को इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। क्या बोलते हैं बच्चों, कपास उद्योग यानी कि cotton textile industry, right. Question पूछेगा कि भारत का पहला कपास उद्योग कब खोला गया था और कहां पर खोला गया था बच्चों, तो बच्चों भारत का पहला कपास उद्योग, भारत का पहला कपास उद्योग बच्चों 1818 में खोला गया था, जिसका नाम था बच्चों फोर्ट ग्लोस्टर। क्या नाम था, फोर्ट ग्लोस्टर। और कहां पर खोला गया था बच्चों, कलकत्ता में। कहां पर खोला गया था, कलकत्ता में। अब बच्चों जब पहला कपास उद्योग खोला गया था ये मॉडर्न नहीं था, यानी कि यहां पर आधुनिक मशीनें नहीं थी। अब क्वेश्चन पूछे भारत का पहला आधुनिक कपास उद्योग कौन सा था बच्चों, राइट। तो नेक्स्ट पॉइंट कहता है बच्चों भारत का पहला आधुनिक कपास उद्योग, आधुनिक कपास उद्योग ये खोला गया बच्चों अठारह सौ चौवन में, और इसका नाम था बच्चों Bombay spinning and Bombay spinning and weaving company limited, Bombay spinning and weaving company limited. कहां पर खोला गया बच्चों, तो ये खोला गया था बॉम्बे में। कहां पर खोला गया बच्चों, तो ये कहां पर खोला गया था, तो बॉम्बे में खोला गया, राइट। इतना मुद्दा क्लियर है बच्चों। कपास उद्योग के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात पता क्या बच्चों, बात हम जब भारत के अंदर रोजगार की करते हैं ना, एम्प्लॉयमेंट की, तो भारत के अंदर सबसे ज्यादा रोजगार तो रेल मंत्रालय देता है, इंडियन रेलवेज देता है, भारतीय रेल देता है। लेकिन बच्चों दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा रोजगार कपास उद्योग देता है बच्चों। तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है बच्चों, भारत में सबसे ज्यादा रोजगार, भारत में सबसे ज्यादा रोजगार कौन देता है? तो पहले नंबर पर तो है बच्चों इंडियन रेलवेज, भारतीय रेल, इंडियन रेलवेज यानी कि भारतीय रेल। और दूसरे नंबर पे है बच्चों कपास उद्योग। दूसरे नंबर पे कौन देता है बच्चों? कपास उद्योग, राइट। तो इंडियन रेलवेज और दूसरे नंबर पे कौन आ जाएगा बच्चों? कपास उद्योग, राइट बच्चों। क्लियर है इतना मुद्दा, इतना मुद्दा समझ में आ गया? नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कहता है बच्चों, उसके बारे में जान लो भैया। क्वेश्चन कहेगा भैया कि भैया सबसे ज्यादा कपास उद्योग कहां पर है? सबसे ज्यादा कपास उद्योग भारत में, सबसे ज्यादा कपास उद्योग भाई भारत में सबसे ज्यादा कपास उद्योग कहां पर है? तो बच्चों भारत में सबसे ज्यादा जो कपास उद्योग है वो है बच्चों कोयम्बतूर में। कहां पर है? कोयम्बतूर में। और कोयम्बतूर कहां पर पड़ता है बच्चों? तमिलनाडु में पड़ता है। कहां पर पड़ता है? तो तमिलनाडु में। अच्छा एक और बात बता दूं, कोयम्बतूर को क्या कहते हैं बच्चों? ये नाम हम कई बार पढ़ चुके हैं पहले भी। कोयम्बतूर को कहते हैं बच्चों मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया। क्या बोलते हैं बच्चों? मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर। बच्चों मैनचेस्टर एक शहर है जो कि, अ, यूके में पड़ता है, जो कि पूरे वर्ल्ड में कॉटन के कपड़ों के लिए फेमस है। वैसे ही बच्चों दक्षिण भारत में कॉटन के कपड़ों के लिए कौन फेमस है? तो जवाब क्या हो जाएगा बच्चों? कोयम्बतूर। अब जैसे बच्चों, अ, मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया पूछ लिया, वैसे ही पूछ लेता है बच्चों Manchester of India, Manchester of India. अब क्वेश्चन पूछे आपसे अगर कि भैया मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो यहां पर जवाब आएगा बच्चों अहमदाबाद। क्या आएगा बच्चों? अहमदाबाद। यानी कि भारत में कौन फेमस है कॉटन के कपड़ों के लिए? तो अहमदाबाद। बच्चों अहमदाबाद का एक और नाम भी है, अहमदाबाद को बोस्टन ऑफ इंडिया भी कहते हैं, यह भी ध्यान रखना भैया, अहमदाबाद को बोस्टन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। अब आप कहेंगे सर ये बोस्टन क्या होता है? देखिए बच्चों बोस्टन भी एक शहर है जो कि यूएसए में पड़ता है, और बोस्टन के अंदर बच्चों बड़े-बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, वहां पर बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं। जैसे अहमदा, जैसे बोस्टन के अंदर बड़े-बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, वैसे ही बच्चों अहमदाबाद के अंदर भी बड़े-बड़े एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं। आईआईएम है यहां पर, और भी बड़ी-बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं। इसलिए बच्चों अहमदाबाद को कहा जाता है बोस्टन ऑफ इंडिया। तो ध्यान रखिएगा बच्चों, अहमदाबाद के दो नाम पढ़ेंगे, मैनचेस्टर ऑफ इंडिया और बोस्टन ऑफ इंडिया। अब जैसे बच्चों मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया पढ़ लिया, मैनचेस्टर ऑफ इंडिया पढ़ लिया, एक पूछता है बच्चों आपके पेपर में मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया।
Manchester of north north India, उत्तर भारत का मैनचेस्टर, उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है बच्चों कानपुर को। किसे कहा जाता है? कानपुर को, राइट। और दो मैं आपको इससे पहले बता भी चुका हूं कई बार, मैनचेस्टर ऑफ चीन पूछ ले तो जवाब क्या हो जाएगा? जी चीन का हो जाएगा शंघाई, और जापान पूछ ले तो जवाब क्या हो जाएगा? तो जापान का हो जाएगा बच्चों ओसाका, राइट बच्चों। तो यहां पर आकर बच्चों हमारा जो कपास उद्योग है यह भी होता है बच्चों कंप्लीट, राइट। नेक्स्ट जो हमारा आता है बच्चों वो आता है ऊनी वस्त्र उद्योग। तीसरे नंबर पे आता है बच्चों वो कौन सा है? ऊनी वस्त्र उद्योग, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। ऊनी वस्त्र उद्योग, वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। ऊनी वस्त्र बच्चों समझ ही गए होंगे, सर्दियों में हम लोग पहनते ही हैं। क्वेश्चन पूछेगा कि भारत में पहला ऊनी वस्त्र उद्योग कहां पर खोला गया था? भारत का, भारत का पहला ऊनी वस्त्र उद्योग, वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री, तो बच्चों ये खोला गया था 1876 में, और कहां पर खोला गया था? तो ये खोला गया था बच्चों कानपुर में। कहां पर खोला गया? कानपुर में। इतना मुद्दा क्लियर हो गया। दूसरी बात पूछेगा बच्चों, भारत में सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन, भारत में सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन, तो भैया भारत में सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन कौन करता है? तो जवाब आएगा बच्चों पंजाब। क्या आएगा? पंजाब। फिर कहेगा बच्चों विश्व में, विश्व में सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन कौन करता है? विश्व में सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन, तो विश्व में सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन कौन करता है? तो यहां पर जवाब आएगा बच्चों ऑस्ट्रेलिया। क्या जवाब आएगा बच्चों? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया विश्व में सबसे ज्यादा क्या करता है? ऊन का उत्पादन करता है, राइट बच्चों। नेक्स्ट कहेगा बच्चों भैया विश्व का सबसे बड़ा ऊन उत्पादन केंद्र है ना, विश्व का सबसे बड़ा ऊन उत्पादन केंद्र कहां पर है? विश्व का सबसे बड़ा ऊन उत्पादन केंद्र, तो बच्चों विश्व का सबसे बड़ा जो ऊन उत्पादन केंद्र है ना वो है बच्चों धारीवाल में। कहां पर है? धारीवाल। ये जगह पड़ती है बच्चों कहां पर? ये पड़ती है बच्चों पंजाब में। धारीवाल जगह है बच्चों, कहां पर पड़ती है? तो ये पड़ती है बच्चों पंजाब में, राइट। नेक्स्ट कहेगा बच्चों, नेक्स्ट कहता है central wool development board, central wool डेवलपमेंट बोर्ड, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं सी डब्ल्यू डी बी। नाम से पता चल रहा है बच्चों, सेंट्रल वूल डेवलपमेंट बोर्ड, है ना। ऊन, जितने भी ऊन उत्पादन केंद्र हैं या फैक्ट्रीज हैं इंडिया के अंदर, उनको ये कंट्रोल करता है। तो सेंट्रल वूल डेवलपमेंट बोर्ड का हेड ऑफिस पूछा जाता है बच्चों, तो ये कहां पर है? तो ये पड़ता है बच्चों आपका जोधपुर में। ये कहां पर बोले तो जोधपुर में। दैट्स इट बच्चों, ऊनी वस्त्र उद्योग के बारे में हमारे एग्जाम में इतना ही पूछा जाता है, राइट बच्चों। नेक्स्ट आता है बच्चों रेशम उद्योग। चौथे नंबर पे हम कौन सा पढ़ेंगे बच्चों? रेशम उद्योग, यानी कि सिल्क टेक्सटाइल Industries. रेशम उद्योग, सिल्क टेक्सटाइल Industries. बच्चों रेशम उद्योग नाम से चल रहा है, रेशम की बात कर रहा है बच्चों यहाँ पे। इसके बारे में सबसे पहला और बेसिक क्वेश्चन पूछता है कि भाई विश्व में सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन कहां पर होता है? विश्व में सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन, रेशम का उत्पादन कहां पर होता है? तो जवाब होगा बच्चों चीन। पहले पर है चीन और फिर कौन आएगा बच्चों? भारत। पहले पर करता है बच्चों चीन और दूसरे पर, दूसरे पर कौन करता है बच्चों? भारत। फिर क्वेश्चन आपसे यह पूछ लेगा कि भारत में सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन कौन करता है? भारत में सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन, तो बच्चों पहले नंबर पे आएगा यहां पे कर्नाटक, और दूसरे पर कौन आएगा बच्चों? दूसरे पर आएगा पश्चिम बंगाल। दूसरे पर आएगा बच्चों पश्चिम बंगाल। राइट बच्चों, क्लियर है इतना मुद्दा, समझ में आ गया रेशम उद्योग के बारे में, ठीक। तो सिल्क टेक्सटाइल Industries हमने देख ली, विश्व में सबसे ज्यादा उत्पादन चीन में और भारत में पूछ लेगा तो कर्नाटक में। दैट्स इट बच्चों, रेशम उद्योग भी हमारा यहां पर होता है कंप्लीट। नेक्स्ट है बच्चों जूट उद्योग। पांचवें नंबर पे हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? जूट उद्योग, है ना, जूट इंडस्ट्री। बच्चों जब हम जूट उद्योग की बात करते हैं तो क्वेश्चन पूछता है कि भारत में पहला जूट उद्योग कब और कहां खोला गया था बच्चों? तो भारत में पहला जूट उद्योग, भारत में, भारत का पहला जूट उद्योग, तो बच्चों भारत का पहला जूट उद्योग खोला गया था 1855 में। नाम क्या था, कहां पर खोला गया था? रिशरा। रिशरा कहां पर पड़ता है बच्चों? कलकत्ता में पड़ता है। भारत का पहला जूट उद्योग 1855 रिशरा कलकत्ता में जो इसे खोला गया था। फिर कहेगा बच्चों विश्व में सब सर्वाधिक जूट का उत्पादन, विश्व में सर्वाधिक जूट का उत्पादन। सबसे ज्यादा जूट का उत्पादन कौन करता है वर्ल्ड में? तो वो करता है बच्चों इंडिया। कौन करता है? इंडिया। और वहीं अगर क्वेश्चन पूछ ले कि भैया भारत में, भारत में सर्वाधिक जूट का उत्पादन कौन करता है, भारत में अगर पूछ लिया जाए तो पहले पर आएगा बच्चों पश्चिम बंगाल, दूसरे पे आएगा बच्चों आंध्र प्रदेश। पहले पर आएगा बच्चों पश्चिम बंगाल और दूसरे पर कौन आएगा बच्चों? आंध्र प्रदेश। बच्चों इस लेक्चर के अंदर सारे के सारे फैक्ट हैं जो याद करने वाले हैं, ठीक है ना बच्चों, इनमें समझाने वाला कुछ है ही नहीं, फैक्ट है सारे के सारे, है ना। उसके बाद बच्चों भी विश्व में सबसे अधिक उत्पादन तो भारत करता है, पर क्वेश्चन पूछ ले विश्व में सबसे अधिक जूट का निर्यात कौन करता है, यानी कि सबसे ज्यादा जूट बेचता कौन है, तब जवाब आएगा बच्चों बांग्लादेश। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है बच्चों, विश्व में सर्वाधिक जूट निर्यात करने वाला देश, निर्यात करने वाला देश यानी कि एक्सपोर्ट करने वाला देश कौन सा है, तो यहां पर जवाब आएगा बच्चों बांग्लादेश। क्या आएगा बोले तो बांग्लादेश। राइट बच्चों, क्लियर है इतना मुद्दा? तो जूट उद्योग आई गेस आप लोगों को समझ में आ गया होगा, इतना ही जानना है बस, अपने को ज्यादा नहीं जानना बच्चों, राइट। नेक्स्ट है बच्चों चीनी उद्योग, छठे नंबर पे चीनी उद्योग यानी कि शुगर इंडस्ट्री, चीनी उद्योग यानी कि शुगर इंडस्ट्रीज, राइट। अब वैसे ही पूछ लेगा कि भारत का पहला चीनी उद्योग कब और कहां खोला गया था बच्चों, भारत का पहला चीनी उद्योग, तो बच्चों भारत का पहला चीनी उद्योग 1903 में खोला गया था बच्चों, कहां पर? बेटिया बिहार में। जगह है बेटिया, कहां पर पड़ती है बच्चों? बिहार में पड़ती है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट कहेगा विश्व में सर्वाधिक जूट का उत्पादन, सॉरी चीनी का उत्पादन, मैंने झूठ बोल दिया क्या? अच्छा, भारत में पहला चीनी उद्योग 1903 बेटिया बिहार। क्वेश्चन कहेगा विश्व में सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन, विश्व में सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन, विश्व में सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन, भाई विश्व में सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन कौन करता है, कौन प्रोडक्शन करता है चीनी का सबसे ज्यादा? तो बच्चों पहले नंबर पर आएगा यहां पर ब्राजील, ब्राजील, और दूसरे पर आएगा बच्चों भारत, दूसरे पर क्या आएगा बच्चों? भारत। नेक्स्ट पॉइंट कहेगा बच्चों भारत में, भारत में सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन, भैया भारत में सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन कौन करता है? तो यहां पर जवाब आएगा बच्चों यूपी, उत्तर प्रदेश। क्या आएगा बच्चों? उत्तर प्रदेश। अच्छा बच्चों एक क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि भाई वर्ल्ड के अंदर कौन सा देश है जो सबसे ज्यादा चीनी आयात करवाता है, यानी कि खरीदता है, इंपोर्ट करवाता है, तो वो है बच्चों हमारा प्यारा भारत। बिल्कुल बच्चों, भाई भारत भले ही दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन करता है, लेकिन सबसे ज्यादा इंपोर्ट भी यही करता है। तो भारत के बारे में एक और पॉइंट लिख लो बच्चों, विश्व में सबसे ज्यादा चीनी आयात करवाने वाला देश, आयात करवाने वाला देश यानी कि इंपोर्ट करवाने वाला देश, राइट। क्लियर है बच्चों, समझ में आ गया। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, Indian Institute of Sugar Technology, Indian Institute of Sugar Technology का हेड ऑफिस कहां पर है? तो वह है बच्चों कानपुर में। तो एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कहता है, Indian Institute of Sugar Technology, तो Indian Institute of Sugar Technology का हेड ऑफिस कहां पर है बच्चों? तो वो है बच्चों कानपुर में। कहां पर है बच्चों? कानपुर में है, that is in UP, right बच्चों, क्लियर है, दैट्स इट। चीनी उद्योग भी हमारा होता है बच्चों कंप्लीट। नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे बच्चों वो है कागज उद्योग। सातवें नंबर पे जो हम पढ़ेंगे बच्चों वो कौन सा है बच्चों? कागज उद्योग, यानी कि पेपर इंडस्ट्रीज, कागज उद्योग, पेपर इंडस्ट्री। क्वेश्चन पूछेगा बच्चों, भारत में, भारत में पहला कागज उद्योग कब और कहां खोला गया? तो बच्चों भारत का पहला कागज उद्योग, भारत में पहला कागज उद्योग, तो पहला कागज उद्योग कब खोला गया था? 1832 में। कहां पर खोला गया बच्चों? सेरमपोर में। Serampore that is in Paschim Bengal, that is in West Bengal. Serampore Paschim Bengal में जो है पहला कागज उद्योग जो है वो खोला गया था। फिर क्वेश्चन पूछेगा कि भारत में सबसे अधिक कागज का उत्पादन, भारत में सबसे अधिक कागज का उत्पादन कौन करता है? भारत में सर्वाधिक कागज का उत्पादन, भाई भारत में सबसे अधिक कागज का उत्पादन कौन करता है? तो यहां पर जवाब आएगा बच्चों पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल ही करता है बच्चों, राइट, दैट्स इट। कागज उद्योग के बारे में इतना ही जानना है अपने को। नेक्स्ट बच्चों आठवें नंबर पे आता है बच्चों सीमेंट उद्योग। सीमेंट उद्योग यानी कि सीमेंट इंडस्ट्री, सीमेंट उद्योग यानी कि सीमेंट इंडस्ट्री। बच्चों सीमेंट उद्योग के बारे में क्या कहता है? पहला पॉइंट क्या बच्चों, भारत में पहला सीमेंट उद्योग, भारत का पहला सीमेंट उद्योग, भारत में पहला सीमेंट उद्योग। तो भारत का पहला सीमेंट उद्योग कब खोला गया था बच्चों? 1904 में खोला गया था। वो कहां पर खोला गया था? चेन्नई में। लेकिन बच्चों ये फेल हो गया था, ये जो सीमेंट उद्योग खोला गया था ये फेल हो गया था। अब वही क्वेश्चन पूछ लेगा कि भारत का, भारत में पहला सफल सीमेंट उद्योग, ऐसा सीमेंट उद्योग, उद्योग जो कामयाब था, कामयाब हो गया था, तो वो खोला गया बच्चों 1914 में। और कहां पर खोला गया बच्चों? तो वो खोला गया पोरबंदर में। Porbandar that is in Gujarat, जो कि महात्मा गांधी का जन्म स्थान है। ठीक है बच्चों, तो भारत में पहला सफल सीमेंट उद्योग खोला गया था 1914 में, कहां पर? पोरबंदर गुजरात में। राइट बच्चों, नेक्स्ट कहेगा बच्चों विश्व में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन, विश्व में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन, तो विश्व में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन कहां पर होता है बच्चों? तो पहले पर होता है चीन और दूसरे पर होता है बच्चों भारत में। पहले पर चीन और दूसरे में भारत। अब क्वेश्चन पूछ ले, भारत में, भारत में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन कहां होता है? भारत में। तो बच्चों भारत की अगर बात कर रहा है, देखो विश्व में तो चीन है, भारत में बच्चों मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और राजस्थान। कौन है बच्चों? एमपी, आंध्र प्रदेश और तीसरे पे कौन है बच्चों? राजस्थान। राइट बच्चों, क्लियर है फंडा। सीमेंट उद्योग के बारे में भी इतना ही है बस, राइट। तो सीमेंट उद्योग भी हमारा खत्म होता है। नेक्स्ट बच्चों अगला जो आता है वो आता है बच्चों रबड़ उद्योग। जितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों वही बता रहा हूं, बस वही पेपर में आते हैं, ठीक है। रबड़ उद्योग यानी कि रबड़ इंडस्ट्री। क्वेश्चन कहेगा बच्चों कि भैया भारत में सर्वाधिक रबड़ का उत्पादन, भारत में सर्वाधिक रबड़ का उत्पादन कहां पर होता है? तो बच्चों पहले पे होगा केरल, दूसरे पे है बच्चों कर्नाटक। पहले पे है केरल और दूसरे पे क्या है बच्चों? कर्नाटक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बच्चों रबड़ बोर्ड का मुख्यालय कहां पर है? Headquarter of rubber board, rubber board का मुख्यालय तो वो है बच्चों कोट्टायम। कहां पर है बच्चों? कोट्टायम। और कोट्टायम कहां पर पड़ता है बच्चों? केरल में पड़ता है। कोट्टायम कहां पर पड़ता है? तो केरल में पड़ता है। That's it. तो रबड़ बोर्ड, रबड़ उद्योग के बारे में भी अपने को इतना ही जानना है। नेक्स्ट है बच्चों जलयान निर्माण उद्योग। टेंथ नंबर पे क्या है बच्चों? जलयान निर्माण उद्योग, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों शिपिंग इंडस्ट्री। शिपिंग, ये जो जलयान यानी कि पानी वाले जहाज बनाते हैं ना, उसकी बात कर रहा है बच्चों, जलयान निर्माण उद्योग यानी कि शिपिंग इंडस्ट्रीज, राइट। अब इसके बारे में क्या पूछता है क्वेश्चन, कहेगा बच्चों कि भैया भारत का, भारत का पहला जलयान निर्माण उद्योग कौन सा है भाई? भारत का पहला जलयान निर्माण उद्योग, भारत का पहला जलयान निर्माण उद्योग, जलयान निर्माण उद्योग, तो वो बनाया गया था बच्चों 1941 में। और कहां पर बनाया गया था बच्चों? तो वो बनाया गया था विशाखापट्टनम में। कहां पर बनाया गया था बच्चों? तो विशाखापट्टनम में बनाया गया था। कब बनाया गया था? तो 1941 में। लेकिन हुआ क्या बच्चों, बाद में उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार ने इसे बना लिया और इसका नाम बदलकर कर दिया था हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड, राइट। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या कहेगा बच्चों, उन्नीस सौ बावन में इसे भारत सरकार ने अपना लिया था, भारत सरकार ने अपना लिया था और इसका नाम बदलकर, और इसका नाम बदलकर हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड कर दिया गया, हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड कर दिया गया, राइट बच्चों। तो भैया जलयान निर्माण उद्योग के बारे में भी इतना ही करेंगे। अब जो लास्ट जो इंडस्ट्री रहती है बच्चों, लास्ट जो लास्ट क्यों सेकंड लास्ट है बच्चों, वैसे तो सेकंड लास्ट है, वो है बच्चों वायुयान उद्योग। ग्यारहवें नंबर पे है बच्चों वायुयान उद्योग, वायुयान उद्योग इंग्लिश में बोल सकते हैं बच्चों aircraft industries, aircraft industry, right, वायुयान उद्योग, एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री, ठीक है। अब बच्चों वायुयान उद्योग के बारे में कहता है कि भैया भारत का पहला वायुयान उद्योग कब खोला गया था बच्चों? भारत का पहला वायुयान उद्योग, भारत का पहला वायुयान उद्योग, ठीक। तो बच्चों भारत का जो पहला वायुयान जो उद्योग था वो खोला गया था 1940 में। कहां पर खोला गया था बच्चों? बेंगलोर में। बेंगलोर में इसे खोला गया था। इसका नाम था बच्चों हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट लिमिटेड। क्या कर दिया गया बच्चों? हिंदू, इसका नाम क्या था? Hindustan aircraft limited. Hindustan aircraft limited जो है इसका नाम रखा गया। 1940 की बात थी। बाद में क्या हुआ बच्चों, 1964 में इसको मिला दिया गया एरोनॉटिक्स इंडिया लिमिटेड में। 1964 में इसे कहां मिला दिया गया? एरोनॉटिक्स इंडिया लिमिटेड में मिला दिया गया और इसका नाम क्या कर दिया गया? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, राइट। तो नेक्स्ट पॉइंट कहता है 1964 में इसे एरोनॉटिक्स इंडिया लिमिटेड में, एरोनॉटिक्स इंडिया लिमिटेड में मिला दिया गया, मिला दिया गया और, और इसका नाम बदलकर, और इसका नाम बदलकर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कर दिया गया और इसका नाम बदलकर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कर दिया गया। राइट बच्चों, दैट्स इट। एयरक्राफ्ट Industries के बारे में इतना ही जानना है। अब जो लास्ट जो उद्योग बचा है बच्चों, लास्ट जो इंडस्ट्री बची है वो कौन सी है? लास्ट जो इंडस्ट्री है बच्चों, लास्ट जो इंडस्ट्री है उसका नाम क्या है बच्चों? तो उसका नाम है केमिकल फर्टिलाइजर्स। क्या नाम है बच्चों? तो उसका नाम है बच्चों केमिकल फर्टिलाइजर्स। ठीक है बच्चों, जिसे हम बोलते हैं बच्चों रासायनिक उर्वरक उद्योग। ठीक है बच्चों, उसी के बारे में जानेंगे अभी हम, उसी के बारे में देखेंगे। लास्ट कौन सी है बच्चों? बारहवें नंबर पे केमिकल फर्टिलाइजर्स। क्या नाम है बच्चों? Chemical fertilisers industries, chemical fertilisers industry. Hindi में बोलते हैं बच्चों इसे रासायनिक, रासायनिक उर्वरक उद्योग। क्या बोलते हैं बच्चों? रासायनिक उर्वरक उद्योग। ठीक है बच्चों, देखिए बच्चों इसके बारे में मेनली एक ही पॉइंट पूछा जाता है बच्चों। जो रासायनिक जो उर्वरक उद्योग हैं, जो रासायनिक उर्वरक जो उद्योग है, यानी कि जो, अ, केमिकल फर्टिलाइजर्स जो इंडस्ट्री है, इनके बारे में बच्चों मेनली एक ही पॉइंट पूछा जाता है। और वो एक पॉइंट क्या है बच्चों? वो ये पूछता है कि भैया भारत का पहला उद्योग, पहला रासायनिक उद्योग कहां पर खोला गया था बच्चों, राइट? पहला उद्योग कहां पर खोला गया था इसका? तो वो खोला गया था बच्चों 1906 में। कहां पर खोला गया था बच्चों? तो वो खोला गया था तमिलनाडु में। कहां पर खोला गया? तमिलनाडु में। और तमिलनाडु में कहां पर? तो नाम है बच्चों रानीपेट। क्या नाम है बच्चों? तो रानीपेट। दैट्स इट। इसके बारे में बच्चों इतना ही पूछेगा। दैट्स इट बच्चों, राइट? क्लियर है फंडा इतना? तो यहां पर आकर बच्चों हमारी जो Industries हैं, हमारी जो Industries हैं वो होती हैं बच्चों कंप्लीट, राइट? जो Industries हैं वो हमारी यहाँ पर क्या होती हैं बच्चों? वो होती हैं यहाँ पर कंप्लीट। अभी हम क्या करेंगे बच्चों, जितनी Industries हमने पढ़ी इन सबको एक एक करके डिटेल में पढ़ेंगे, राइट? ध्यान से देखेंगे एक बार। तो बच्चों भारत में उद्योग पहला देखा हमने लौह इस्पात उद्योग। लौह इस्पात उद्योग सेल के अंतर्गत आते हैं। सेल का मतलब क्या है बच्चों? Steel authority of India limited, इसकी स्थापना हुई थी 24 जनवरी 1973 को। भारत का पहला लौह इस्पात उद्योग टिस्को था बच्चों। टिस्को माने Tata iron and steel company limited, स्थापना 1907 में हुई थी। साकची वर्तमान में कहां पर आई? तो जमशेदपुर टाटा नगर, जो कि स्वर्णरेखा नदी के किनारे पर है। नेक्स्ट है बच्चों पंचवर्षीय योजना के तहत स्थापित किए गए लौह इस्पात उद्योग, दूसरी पंचवर्षीय योजना और तीसरी पंचवर्षीय योजना। दूसरी में बच्चों भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला और तीसरी में बोकारो। अच्छा, विश्व का प्रमुख स्टील शहर कौन सा है बच्चों? पिट्सबर्ग, जो कि कहां पर पड़ता है? तो यूएसए में पड़ता है। अन्य स्टील प्लांट कौन कौन से हैं बच्चों? बर्नपुर, सालेम, विश्वेश्वरैया और विशाखापट्टनम।
आयरन ओर कौन कौन से बच्चों मेन? मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट और सीडेराइट। मैग्नेटाइट क्या है बच्चों? ये सबसे बेस्ट है, राइट। और सीडेराइट क्या है बच्चों? ये सबसे वर्स्ट है, सबसे बुरा सीडेराइट है, राइट। नेक्स्ट है बच्चों कपास उद्योग। भारत का पहला कपास उद्योग कब खोला गया था बच्चों? तो जवाब क्या आएगा बच्चों? 1818 में खोला गया था। फोर्ट ग्लोस्टर नाम था, कलकत्ता में खोला गया था। पहला आधुनिक कपास उद्योग अठारह सौ चौवन में Bombay spinning and weaving company limited Bombay में खोला गया था। सबसे ज्यादा रोजगार कौन देता है बच्चों? इंडियन रेलवे। के बाद कौन देता है? कपास उद्योग। भारत में भारत में सबसे ज्यादा कपास उद्योग कहां पर मिलेंगे बच्चों आपको? तो वो मिलेंगे बच्चों आपको कहां पर? तो कोयम्बतूर में। और उसके बाद पूछता है भैया कोयम्बतूर को क्या बोलते हैं? Manchester of South India. Manchester of India किसे कहा जाता है बच्चों? तो मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है अहमदाबाद को। अहमदाबाद को बोस्टन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। और मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया किसे कहा जाता है बच्चों? तो जवाब क्या हो जाएगा जी? कानपुर को कहा जाता है, राइट बच्चों। इतना फंडा क्लियर हो गया होगा। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट कहता है ऊनी वस्त्र उद्योग, वुलन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। भारत का पहला ऊनी वस्त्र उद्योग अठारह सौ छिहत्तर कानपुर में खोला गया था। भारत में सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन पंजाब में होता है। विश्व में सबसे ज्यादा ऊन का उत्पादन ऑस्ट्रेलिया में होता है। विश्व का सबसे बड़ा ऊन, ऊन उत्पादन केंद्र धारीवाल पंजाब है बच्चों। सेंट्रल वुल डेवलपमेंट बोर्ड का हेड ऑफिस कहां पर है? तो जोधपुर में है। नेक्स्ट है बच्चों रेशम उद्योग, silk textile industry. Silk textile industry की अगर मैं बात करूं बच्चों तो विश्व में सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन कहां पर होता है? तो बच्चों विश्व में, विश्व में सबसे ज्यादा अगर मैं रेशम के उत्पादन की बात करूं, विश्व में सबसे ज्यादा रेशम के उत्पादन की बात करूं तो कहां पर होता है? चीन में, फिर भारत में, और भारत में पूछ लेगा तो कर्नाटक और पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट हमने देखा बच्चों जूट उद्योग। भारत का पहला जूट उद्योग अठारह सौ पचपन रिशरा कलकत्ता में खोला गया था। विश्व में सर्वाधिक जूट का उत्पादन इंडिया में, भारत में, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश में। और सबसे ज्यादा जूट निर्यात यानी कि बेचने वाला देश कौन सा है बच्चों? तो जवाब क्या हो जाएगा जी? बांग्लादेश। चीनी उद्योग की बात करूं, शुगर इंडस्ट्री की बात करूं तो पहला चीनी उद्योग उन्नीस सौ तीन बेटिया बिहार में। विश्व में सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन कौन करता है? ब्राजील, दूसरे नंबर पर भारत। और भारत जबकि विश्व का सबसे ज्यादा चीनी का आयात भी करता है, मतलब चीनी मंगवाता भी है, ठीक है बच्चों। उसके बाद नेक्स्ट कहता है बच्चों भारत में सबसे ज्यादा चीनी का उत्पादन कौन करता है? तो यूपी। और Indian Institute of Sugar Technology का हेड ऑफिस कहां पर है? तो बच्चों कानपुर यूपी में है। नेक्स्ट है बच्चों कागज उद्योग। भारत में पहला कागज उद्योग अठारह सौ बत्तीस सेरमपुर पश्चिम बंगाल में। और भारत में सर्वाधिक कागज का उत्पादन कौन करता है? तो पश्चिम बंगाल। सीमेंट उद्योग की बात करेंगे, भारत में पहला सीमेंट उद्योग उन्नीस सौ चार चेन्नई में खोला गया था, लेकिन पहला सफल सीमेंट उद्योग उन्नीस सौ चौदह पोरबंदर में खोला गया था। विश्व में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन कौन करता है? चीन, दूसरे पर भारत। और भारत में सर्वाधिक सीमेंट का उत्पादन कौन करता है? मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और राजस्थान। नेक्स्ट है बच्चों रबड़ उद्योग। रबड़ उद्योग की बात करेंगे, सबसे ज्यादा रबड़ का उत्पादन कौन करता है? केरल और कर्नाटक। और रबड़ बोर्ड का मुख्यालय कहां पर है? तो कोट्टायम केरल में है। जलिया निर्माण उद्योग, भारत का पहला जलिया निर्माण उद्योग उन्नीस सौ इकतालीस विशाखापट्टनम में खोला गया था और उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार ने इसे अपनाकर इसका नाम बदल दिया। नाम बदलकर क्या कर दिया? हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड कर दिया गया। फिर देखा बच्चों हमने वायुयान उद्योग, भारत का पहला वायुयान उद्योग उन्नीस सौ चालीस में बैंगलोर में खोला गया, नाम था हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट लिमिटेड। उन्नीस सौ चौंसठ में इसे किसमें मिला दिया गया? एरोनॉटिक्स इंडिया लिमिटेड में मिला दिया गया और इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में आज के टाइम में एच ए एल भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद बच्चों लास्ट था रासायनिक उर्वरक उद्योग, केमिकल फर्टिलाइजर्स इंडस्ट्री। पहला उद्योग खोला गया बच्चों उन्नीस सौ छह में, कहां पर? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में कहां पर? तो रानीपेट में इसे खोला गया था, ठीक है बच्चों। दैट्स इट. यहां पर आकर बच्चों हमारी इंडस्ट्रीज होती हैं खत्म। आई होप सारे के सारे उद्योग क्लियर हो गए होंगे। फिर भी कोई डाउट हो बच्चों तो आप वीडियो को रिवाइंड करके दे सकते हैं, फिर भी कोई डाउट हो तो आप डाउट सेक्शन में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर नए टॉपिक के साथ। थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।